हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बहुत सारी रिक्वेस्टें आ रही थी कि आप अपने वर्कआउट सीरीज़ पे वीडियो बनाइए, आप बताइए कि आप खुद कैसे ट्रेन करते हैं। तो इन पर्टिकुलर जो मेरा सबसे स्ट्रॉन्ग बॉडी पार्ट है या लोग एक्स, आ, मानते हैं कि TRICEPS ऐसी मसल है जो मेरा उभर के आता है, that is की जेनेटिक्स मेरी TRICEPS की अच्छी है और विद टाइम हमने TRICEPS पे बहुत एफर्ट्स डाले, तो इस वजह से TRICEPS में ज़्यादातर लोगों का इंटरेस्ट रहता है कि आखिर आपने नेचुरली से ग्रो कैसे कर लिया। तो TRICEPS के आ, बताने के पहले कि मैं इस वीडियो में पूरा TRICEPS का WORKOUT जो मैं खुद करता हूँ, कितने SETS लेता हूँ, कितने रेप्स लेता हूँ और कैसी EXRCISES किस टाइम पे प्लेस करता हूँ, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो के एंड तक वो मैं बताऊँगा। पर वीडियो स्टार्ट करने के पहले दो तीन चीज़ें हैं जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ एज अ व्यूअर, क्योंकि यूट्यूब पे ज़्यादातर लोग आते हैं, बोलते निकल जाते हैं, समझाता कोई नहीं है। एक्सपेक्टेशन एक ऐसी चीज़ है जो खासकर बॉडी बिल्डिंग में और फिटनेस में आप लोग को खाती है, आप लोग को डिप्रेस करती है। अंडर रिजल्ट आने की वजह से आप लोग डिमोटिवेट हो जाते हो, जिम छोड़ देते हो। देखिए, सबसे पहले समझने की बात है कि सबकी बॉडी मसल किसी की कमज़ोर है, किसी की स्ट्रांग है। मेरी TRICEPS मसल जेनेटिकली बहुत स्ट्रांग है। जब मैंने 2016 में पहली बार जिम स्टार्ट किया था तो इधर कहीं फोटो लगा दूंगा, तब भी मेरी TRICEPS मसल बाइसेप्स से बड़ी थी। तो that means कि जेनेटिक्स मेरी अच्छी है। उसके बाद मैंने TRICEPS को इंटरेस्ट मेरा TRICEPS में काफ़ी अच्छा था। जैसे ज़्यादातर लोग देखे होंगे आप आइदर चेस्ट करते हैं या बाइसेप्स में बहुत रुचि रखते हैं, तो बाइसेप्स में मेरी कोई रुचि नहीं थी। मेरा शुरू से TRICEPS में काफ़ी ध्यान रहा, इस वजह से आ, मेरी TRICEPS उभर के आती है। और जो एक चीज़ है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, जब भी लोग खासकर बिगनर्स या इंटरमीडिएट लेवल पे और जो नेचुरली कर रहे हैं उनको ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि जब आप कुछ भी ट्रेन करो, मैं इस वीडियो में भले TRICEPS के बारे में बात करूँगा, पर जब आप कोई भी मसल को ट्रेन करो ना, तो आप ध्यान दो कि उसके कितने हिस्से हैं, समझ रहे हैं। अगर आप बाइसेप्स को ट्रेन करो तो शॉर्ट हेड लॉन्ग हेड पे ध्यान दो, ये जो दो हिस्से हैं। अगर आप कंप्लीटली आर्म्स को ट्रेन करो, ब्रेकलेस, बाइसेप्स और TRICEPS, इन तीनों को अलग से ट्रेन करो, ताकि उसका जो कंसंट्रेशन, जो फोकस, जो एफर्ट उस सिंगल छोटे से मसल पे पड़ेगा ना, तो वो आपको ग्रोथ ज़्यादा अच्छा देगा। और यही लोग गच्चा खाते हैं और गलती करते हैं, इस वजह से उनका बॉडी उस हिसाब से ग्रो नहीं कर पाता। तो देखिए, इस आइए वीडियो में शुरू होते हैं। और वीडियो देखिए स्टार्ट होने के पहले एक और चीज़ बता दूं। देखिए, TRICEPS के तीन हिस्से होते हैं, मेडुअल हेड, लेटरल हेड और लॉन्ग हेड। और मैं जब अपने WORKOUT को आ, आ, WORKOUT स्टार्ट करता हूं तो देखिए, पहले हर वीडियो की तरह जो भी अब WORKOUT VIDEOS मैं पोस्ट करते रहूँगा, बताते रहूँगा, तो किसी भी WORKOUT VIDEO के पहले मैं आपको बताया हूँ, पास में भी जो डाला हूँ और इसमें भी मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने बॉडी की स्ट्रेचिंग और वार्म अप जरूर करें। जब तक एक अच्छा ब्लड फ्लो नहीं रहेगा और जब तक आपकी मसल खुलेंगी नहीं, तब तक आपके बॉडी में अच्छा पंप नहीं आएगा। और सबसे मेन बात कि आपको मसल बनाने से ज़्यादा ध्यान मसल टूटने पे रखना है। अगर आप एक इंजरी ले लोगे, बैठ जाओगे दो तीन महीने घर पे और नेचुरली कुछ मसल नहीं बचेगी। ऑल्दो वो मसल मेमोरी से वापस भले आ जाए पर बचेगी नहीं, और इतना डिमोटिवेट हो जाओगे कि कहना ही क्या। तो आप वर्कआउट, किसी भी वर्कआउट के पहले आप वार्म अप ज़रूर करें। और देखिए, जब मैं TRICEPS को पुश पुल लेग स्प्लिट में परफॉर्म करता हूँ तो TRICEPS मेरे जनरली अंडर आते हैं चेस्ट के, तो हमेशा मैं चेस्ट जब भी ट्रेन करता हूँ तो हल्का TRICEPS पंप रखता हूँ और उसके लिए मैं सिंगल आर्म से, सबसे पहले सिंगल आर्म से आइदर चेस्ट कंप्लीट होने के बाद या फिर चेस्ट के दौरान ही सिंगल आर्म से रिवर्स पुश डाउन केबल से या फिर स्ट्रेट ग्रिप में without any cross cable grip में मैं TRICEPS को सिंगल आर्म से चार पाँच सेट सिंगल हैंड परफॉर्म जरूर करता हूं, जिससे मेरे लॉन्ग हेड और मिडल हेड दोनों वार्म अप हो जाए, ताकि आने वाली एक्सरसाइजेस में एक अच्छा रिस्पॉन्स दे पाएँ, एक अच्छा ब्लड फ्लो दे पाएँ। तो अगर आप मेरे अकॉर्डिंग अपना TRICEPS WORKOUT सेट करना चाह रहे हो तो आप सिंगल सिंगल आर्म से ज़रूर अपने TRICEPS WORKOUT को स्टार्ट करो। अब अगर चेस्ट के अंदर आपको वो पंप चाहिए कि आपके चेस्ट के साथ आपके आर्म साइज भी बड़े लगे, तो अगर इस वे में आप जा रहे हो तो उस चेस्ट के साथ ही ट्रेन करते रहो, एक आध सेट बीच में छूते रहो, या फिर चेस्ट को कंप्लीट करने के बाद आप इसे वन वे में स्टार्ट कर सकते हो। तो इस एक्सरसाइज को आपको कम से कम चार से पाँच सेट करना है और बहुत स्लो एंड स्टीडी करना है दस बारह रेप में, ताकि कंप्लीटली वार्म हो जाए आपकी मसल। जो दूसरी एक्सरसाइज है, इनफैक्ट मैं कहूँगा कि सबसे मेन एक्सरसाइज है, मुझे अपने TRICEPS को ग्रो करने में जो सबसे ज़्यादा एड दी है वो है कि रिवर्स पुश डाउन और फ्रंट पुश डाउन का ये एक सुपर सेट है। अब देखिए, जब भी आप फ्रंट ग्रिप से आप अपने TRICEPS का पुश डाउन करेंगे केबल पे तो वो काफ़ी ईजी पड़ता है। नो डाउट कि वो आपके मसल को स्ट्रेस देगा, ग्रो देगा, पर वो अब अब बात मेरी देखिए, मैं पूरी जितने भी केबल पे जितने भी वेट रहते हैं वो फुल पे मैं कर लूँगा, पर जब आप सुपर सेट में करेंगे और खासकर रिवर्स ग्रिप पकड़ेंगे तो जो आपका लेटरल हेड है, जो मेडुअल हेड है, वो इतना टेंशन लेता है कि आपको उस ओवरऑल मसल पे काफ़ी ज़्यादा फटीग आने लगता है। फिर उस जब भी आठ से दस रैप के बाद आप जब फ्रंट ग्रिप पे शिफ्ट होते हैं तो वो इतनी थकी हुई मसल रहती है कि वहाँ आपकी एक्चुअल ग्रोथ होती है। और इस सुपर सेट का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि ओवरऑल आपके तीनों मसल TRICEPS के अच्छे खासे कंसंट्रेटेड वे में ट्रेन होते हैं, ब्लड फ्लो अच्छा रहता है, पंप अच्छा आता है, और सबसे मेन चीज़ जो है कि वो पुश कर रही है मसल, थकान में है, सुपर सेट में है, तो वो ग्रो और अच्छे से करेगी। अब अगर आप हमसे पूछें कि कितना सेट करें, तो मैं मेरी जो मेजरली कोई भी एक्सरसाइजेज है, जब भी मैं वर्कआउट करता हूँ, आइदर वो डेडलिफ्ट से स्टार्ट करूँ या बेंच से स्टार्ट करूँ, मैं VOLUME जरूर रखता हूँ, मतलब कि कम से कम आठ से नौ सेट मैं उस एक्सरसाइज को परफॉर्म करूंगा ही करूंगा। तो अगर आप मेरे कहने पे या मेरे हिसाब से वर्कआउट सेट करना चाह रहे हैं तो इस एक्सरसाइज को भले वेट धीरे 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 करके बढ़ाएं आप, पर कम से कम आठ दस sets रखें और कोई भी सेट दस रैप, that is की पाँच रैप सिंगल साइड से कम ना हो। तो ये दूसरी एक्सरसाइज। अब तीसरी एक्सरसाइज देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग है।
बात ये फंसती है कि हर दिन बॉडी एक जैसे रिस्पॉन्स नहीं करती है, एक जैसा रिस्पॉन्ड नहीं देती है। तो अगर हम चेस्ट के बाद इसे परफॉर्म कर रहे हैं, हैवी बेंचेस लिए या पीआर ले लिया या परसेंटेज ट्रेनिंग में हाइपरट्रॉफी ले लिए, तो बॉडी थकी रहती है। अब यहाँ पे अगर मैं थकान में हूँ तो मैं जाता हूँ कि अपने ओवरहेड से केबल के लिए, ओवरहेड से परफॉर्म करने के लिए। और अगर मैं थकान में नहीं हूँ तो मैं डिप्स के लिए जाता हूँ। पहले मैं बात करूँगा ओवरहेड केबल के लिए। देखिए, इस एक्सरसाइज को मैं मान्यता क्यों ज़्यादा देता हूँ, क्योंकि ये एक ऐसी एक्सरसाइज है जो सिंगल एक्सरसाइज में ही तीनों मसल को टारगेट करती है। और यहाँ पे आप भारी से भारी वेट भी उठा सकते हो। बस आपको ध्यान देने वाली क्या बातें हैं कि आपकी एल्बो आपके हेड से ऊपर रहे, स्ट्रेट रहे, एल्बो मूवमेंट ना हो, और जो कंप्लीट स्क्वीज आप ध्यान देते होंगे कि लोग स्विंग कर रहे हैं, मसल पे कोई टेंशन नहीं आ रही पर स्विंग कर रहे हैं, उसका कोई फायदा नहीं है। आपको कंप्लीटली स्ट्रेच करना है और स्क्वीज भी करना है कंप्लीटली, ताकि तीनों मसल आपकी छू सके, long long head, lateral head और बाकी सारी मसल टोटली आपकी TRICEPS ट्रेन हो सके। अब अगर आप थके नहीं हैं, अगर आपको स्ट्रेंथ बची हुई है तो आप डिप्स के लिए जाएं। देखिए, चेस्ट अगर ऑलरेडी ट्रेंड है तो डिप्स में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। और डिप्स को मैं स्टार्ट करता हूं जनरली कि विदाउट वेट। अब देखिए, TRICEPS स्ट्रांग होने की वजह से कह लीजिए या, या मेरी डिप्स में रुचि जो है, जो मेरी इंटरेस्ट है कि मैं डिप्स को लेना पसंद करता हूं, तो मेरी डिप्स अगर बॉडी वेट से जाएं तो 20, 25, 30 डिप्स बिना रुके मैं मार सकता हूं। तो अगर आपकी डिप्स अभी उतनी अच्छी नहीं है, आप डिप्स करना नहीं चाहते या पसंद नहीं, तो मेरी बात मानिए, इससे ज़्यादा स्ट्रेंथ आपके TRICEPS को कोई भी एक्सरसाइज नहीं देने वाली, क्योंकि इसका कोई एंड नहीं है। एक तो आपकी बॉडी वेट को कैरी कर रहा है, और अगर आप इसमें अच्छे हैं तो आपको पहले दूसरे तीन सेट करने के बाद वेट पे जाएं, उस पर वेट ऐड करें, केटल बॉल ऐड करें, या किसी भी अदर वे में जिस हिसाब से आपके जिम या होम जिम या किसी भी जिम में आपके हिसाब से जो भी कुछ आपके पास अवेलेबल हो उसको ऐड करें और एक्स्ट्रा वेट पे जाएं। ये आपके लेटरल हेड और लॉन्ग हेड को टारगेट करेगी। अगर आप इसे एक कंप्लीट स्टेबल फॉर्म में परफॉर्म करें तो ये आपके तीनों TRICEPS मसल यानी कि COMPLETE TRICEPS को टारगेट करेगी और आपको ग्रोथ देगी। और इसका एक्सरसाइज का जैसे कि मनाया, मैंने बताया कि इसके स्ट्रेंथ ग्रोथ में कोई एंड he नहीं है, क्योंकि आप वेट बढ़ाते सकते हैं, बढ़ाते जाए बढ़ाते जाए, और आपके बॉडी वेट एक काइंड ऑफ आपकी बॉडी एस्थेटिक वे में रहेगी कि आपके TRICEPS इतने स्ट्रांग हैं कि आपके पूरे बॉडी वेट को ये कैरी कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे इस एक्सरसाइज को देखिए, अगर आप फ्री वेट से कर रहे हैं, आ, मतलब कि केवल बॉडी वेट है, कोई एडअप नहीं कर रहे हैं, तो मिनिमम आपको चार से पाँच सेट लेने चाहिए और रेप्स आप फेल्योर ही रखिए अगर बॉडी वेट है तो मिनिमम फेल्योर रखिए, क्योंकि दो चार रेप पाँच रेप कोई बिगनर है, मेरे भी साथ वाले लोग हैं, वो नहीं कर पाते ज़्यादातर, तो कम से कम उतना पुश करिए ताकि अगली बार आप तैयार हो सके। और अगर आप वेट लगा रहे हैं, आपको इसमें मज़ा आ रहा है, तो आपको इस एक्सरसाइज को भी सुपर जैस जैसे सुपर सेट के sets में VOLUME ऊपर थी, इस एक्सरसाइज को भी ऐसे ही लीजिए और पुश करिए ताकि आपकी TRICEPS ग्रो हो। आपके जब TRICEPS में स्ट्रेंथ रहेगी तो बाकी अदर एक्सरसाइजेस में भी आपको सपोर्ट मिलेगा कि ग्रो कर सके। जहां स्ट्रेंथ बढ़ेगी वहां भारी से भारी वेट उठाओगे और वो ग्रो करेगा मसल। और अगर आप ये नहीं कर रहे हो, थके हुए हो, तो ओवरहेड अगर करना है तो वो भी मिनिमम पाँच से छः सेट लें और दस रेप से नीचे तो ना ही परफॉर्म करें।
तो ये थी मेरी तीन एक्सरसाइजेस जो मैं परफॉर्म करता हूँ अपने चेस्ट वर्कआउट के बाद। जनरली इन जनरल मैं परफॉर्म करता हूँ, पर इस यही तीन ऐसी एक्सरसाइजेस हैं जो मैं सालों से परफॉर्म करते ही हुए आया हूँ। क्योंकि बहुत सारी TRICEPS का दिक्कत ये है ना कि TRICEPS में आइदर लोग माइंड मसल कनेक्शन नहीं बना पाते और ज़्यादातर खासकर फीमेल्स ऐसी एक्सरसाइजेस परफॉर्म करती हैं जो यूजलेस होती हैं, जो उतना हिट नहीं करती हैं। पता चले कर रहे हैं TRICEPS आ रहा है शोल्डर पे और चेस्ट पे। तो ये तीन चार एक्सरसाइजेस ऐसी हैं जो आपके प्राइमरली TRICEPS को हिट करेंगी और इन्हें आप ऐड करें अपने सुपर सेट और इस डिप्स को खासकर ऐड करें। I hope इस वीडियो को सीखने को मिला होगा, सीखने को मिला हो तो लाइक करिएगा और दोस्तों को शेयर करिएगा अगर करना हो तो। और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर।